Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanyu IAS. A very warm welcome all of you in this session student. तो आज हम यहाँ पे पंजाब सिविल सर्विसेज के लिए हमारा PYQ session आगे करते हैं स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर 31 तक हमने ऑलरेडी डिस्कशन कर ली है, राइट। तो स्टूडेंट के बहुत सारे कमेंट भी आ रहे हैं, इवन स्टूडेंट बहुत सारा इन वीडियोस को लाइक भी कर रहे हैं कि हाँ जी मैम ये सेशंस बहुत सही हैं और बहुत ही हेल्पफुल हैं। Thank you so much. तो आज स्टूडेंट हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 32। तो 32 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है स्टूडेंट स्क्रीन पे, ठीक है। क्वेश्चन जो है student that is from Punjab GK, ठीक है। पंजाब जीके का ये क्वेश्चन है बच्चे, ठीक है। और क्वेश्चन है भी बहुत इंटरेस्टिंग। हाँ जी, क्वेश्चन पढ़ो बच्चे। तो क्वेश्चन है, कहता है अज आखां वारिस शाह नूं। पता है ना आपको, बहुत बार जब भी आप एक पंजाबी चैनल चलाते हैं तो उसमें ये आती है, उसमें है ना ट्यून आती है एक, अज आखां वारिस शाह नूं, है ना, बुल्ले बुल्ले पता नहीं इस करके एक, मैं रिकॉल नहीं कर पा रही हूँ पूरा है ये, बड़ा ही अच्छा सा कोट है ये, ठीक है। Is a famous poem, बहुत ही फेमस पोइम है by the renowned Punjabi writer Amrita Pritam. You know that कि अमृता प्रीतम एक बहुत ही रिनोड यहाँ पे हमारी क्या है, पंजाबी राइटर हैं। About the horrors of the partition of Punjab. जब पंजाब का पार्टीशन हुआ स्टूडेंट 1947 में, तब स्टूडेंट उन्होंने ये पोइम लिखी थी। तब की उस हॉरिफाई जो कंडीशंस थी है ना, उन पे उन्होंने लिखी थी। The poem is addressed to the historic Punjabi poet Waris Shah, who is considered as the Shakespeare of Punjab. ठीक है, वारिस शाह आपको पता है एक बहुत ही अच्छे यहाँ पे एक पोइट हैं बहुत ही, जिनको शेक्सपियर भी बोला जाता है पंजाब का, ठीक है। For the literary work Heer Ranjha, ठीक है, उन्होंने हीर रांझा के ऊपर बहुत ही अच्छा यहाँ पे लिटरेरी वर्क किया था उन्होंने, ठीक है। तो आपको करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे बतानी है स्टूडेंट की, करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, ठीक है। हाँ जी, तो बताइए स्टूडेंट, क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन को पढ़ो और बताओ। हाँ जी, कमेंट करो बच्चे, कमेंट करो क्वेश्चन पे। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है that is our That is our both student, both options are correct student. ठीक है, शेक्सपियर बोला जाता है कि इनको वारिस शाह को, ये भी स्टेटमेंट सही है। पंजाबी पोइट वारिस शाह जिन्होंने हीर रांझा के ऊपर बहुत अच्छा काम किया। जिन स्टूडेंट के पास पंजाबी लिटरेचर होगा, है ना, पंजाबी लिटरेचर जो अपना सब्जेक्ट होता है बीए के अंदर, अगर उनके पास वो होगा उनको तो ये मतलब ये क्वेश्चन तो उनके बिल्कुल बाएं हाथ का होगा। ठीक है, वो तो बहुत आराम से करेगा ये क्वेश्चन। ठीक है, तो अमृता प्रीतम ने यहाँ पे आज आखा वारिस शाह नू वाला जो अपना पोएम है बहुत ही फेमस, जो लिखी गई 1947 के पार्टीशन पे, पंजाब के पार्टीशन पे। ठीक है, तो ये दोनों ही जो चीज़ें हैं ये बहुत ही यहाँ पे क्या है, दोनों ही स्टेटमेंट्स जो हैं वो both are correct. Okay, next हम बात करते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 33 के। हाँ जी, तो क्वेश्चन नंबर 33 पढ़िए। कहता है कंसीडर the following statements, कौन सी स्टेटमेंट इसमें से कंसीडर करनी चाहिए? अच्छा, कंसीडर करनी है आपको। पहली स्टेटमेंट कहता है World Bank allocates votes for the member countries on the basis of the share of bank capital stock held by the member country. कहता है अगर कोई भी वर्ल्ड बैंक का अगर कोई भी मेंबर कंट्री है, है ना, उसको वहाँ पे जो वोट शेयर है उसका भी कितने परसेंट उसकी वोट का शेयर होगा, ठीक है, ये डिसाइड करता है वहाँ की कैपिटल स्टॉक कि कितना बैंक के अंदर आपका कैपिटल स्टॉक का शेयर है, इस पे डिपेंड करता है आपकी वोट। ठीक है, वोट एलोकेशन आपकी इसी चीज़ पे डिपेंड करती है, किसमें, हमारे वर्ल्ड बैंक के अंदर। ये पहली स्टेटमेंट है। दूसरा कहता है India currently holds more than 5% of voting power. कहता है इंडिया के पास मान लीजिए 100% वोटिंग पावर है, जो उसके अंदर से 5% जो वोटिंग पावर है that is held by India. ये सेकंड स्टेटमेंट है इन the world bank. तो इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछिए स्टूडेंट, उसने इनकरेक्ट, तो स्टेटमेंट इनकरेक्ट पूछे तो इसको आप सर्कल कीजिए। अब बताइए आप इसका करेक्ट ऑप्शन। हाँ जी, तो 33 नंबर क्वेश्चन का अटेम्प्ट करो। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट पहले ही बताया आपको, second number statement is the incorrect. More than 5%, 5% voting तो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट, ठीक है, तो 5% तो इंडिया के पास नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, 5% से कम ही है, ठीक है। So that's why option number 2 जो है वो हमारा यहाँ पे करेक्ट बनता है। इनकरेक्ट पूछिए, that's why option B is the correct option. ठीक है जी, हाँ जी, तो क्वेश्चन समझ में आया बच्चे आपको? क्वेश्चन समझ में आया या नहीं आया? क्वेश्चन को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट। क्वेश्चन समझ में नहीं आया then फिर दिक्कत हो जाएगी आपको, ठीक है। क्वेश्चन को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके ओके स्टूडेंट्स, ठीक है, तो नेक्स्ट बात करते हैं हम।
हाँ जी, 34 नंबर क्वेश्चन पढ़ो बच्चे। हाँ, कहता है which of the following statement given below are correct. Correct पूछा है तो करेक्ट को कीजिए आप सर्कल। अब पढ़िए, कहता है Attorney General of India is entitled to all the privileges that are available to the member of parliament. कहता है जितनी ही प्रिविलेजेस हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को मिलती हैं उतनी ही प्रिविलेजेस हमारे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को भी मिलती हैं। ठीक है। अच्छा, फिर कहता है Attorney General of India is a member of cabinet. कहता है अटॉर्नी जनरल जो है वो इंडिया का वो मेंबर होता है कैबिनेट का, जो हमारी कैबिनेट मेंबर कैबिनेट होता है हमारा मिनिस्टर्स का, उसका वो मेंबर होता है। थर्ड स्टेटमेंट में कहता है the Attorney General of India is appointed by the Chief Justice of India. कहता है उसको अपॉइंटमेंट जो उसकी होती है ना वो हमारा चीफ जस्टिस करता है इंडिया का। अच्छा, डी ऑप्शन कहता है he must be a person who is qualified. कहता है वो क्वालिफाई होना चाहिए to be appointed as a जज of the high court. वो एज ए क्वालिफिकेशन उसकी कितनी होनी चाहिए कि उसको हम as a जज ऑफ हाई कोर्ट हम उसको अपॉइंट कर सके, इतनी उसकी क्वालिफिकेशन होनी ही चाहिए। ठीक है, अब इसने यहाँ पे स्टेटमेंट पूछी है, यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट पूछी है इसने, तो आप बताइए स्टूडेंट करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। पढ़ लीजिए बच्चे, पॉलिटी का क्वेश्चन है, ठीक है, पॉलिटी का क्वेश्चन है और स्टैटिक क्वेश्चन और क्वेश्चन का जो लेवल है वो काफ़ी अच्छा है। ठीक है, बहुत डिसेंट क्वेश्चन है, ना ज़्यादा डिफिकल्ट है, ना ज़्यादा इतना इजी भी नहीं है, स्ट्रेट फॉरवर्ड भी नहीं है इतना ज़्यादा, बट हाँ क्वेश्चन का लेवल ठीक है, मतलब ऐसे क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने ही चाहिए आपके पेपर में। हाँ जी, तो अटेम्प्ट कीजिए बच्चे क्वेश्चन को। तो इसका जो करेक्ट स्टेटमेंट है that is our ए। जो अटॉर्नी जनरल होता है ना इंडिया का स्टूडेंट, ठीक है, ओके, तो वो क्या होता है स्टूडेंट, उसके पास सारी प्रिविलेजेस होती है जितनी हमारी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के पास होती है। ये बात आप याद रखिए, ये आपकी पॉलिटी की लक्ष्मीकांत में आराम से दी हुई है, एनसीईआरटीज में भी ये बात दी हुई है। Attorney General of India member है कैबिनेट का? बिल्कुल भी नहीं स्टूडेंट, वो कैबिनेट का मेंबर तो कभी नहीं हो सकता। अच्छा, अपॉइंटेड बाय चीफ जस्टिस नहीं बच्चे, उसको अपॉइंट करता है हमारा प्रेसिडेंट। अपॉइंटमेंट का काम जो है ना वो हमारा प्रेसिडेंट करता है, ना कि हमारा चीफ जस्टिस करता है। दूसरा, he must be qualified appointed as the जज ऑफ the high court. नहीं बच्चे, हाई कोर्ट का जज नहीं, सुप्रीम कोर्ट का जज स्टूडेंट, सुप्रीम कोर्ट का जज जो है ना वो यहाँ पे क्या होना चाहिए, उसके पास इतनी पावर, मतलब वो एज ए क्वालिफाई होना चाहिए to be appointed as a जज ऑफ the supreme court, ना कि हाई कोर्ट। ठीक है, ओके, ठीक है जी। तो यहाँ पे ये सारी स्टेटमेंट आपको पता होनी चाहिए regarding Attorney General of India.
ठीक है, और भी कमेंट करके आप बता सकते हैं अटॉर्नी जनरल के बारे में, मैं यहाँ पे आपको नहीं बताऊंगी। ठीक है, आप मुझे बताइए और इसके बारे में कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया का क्या काम होता है, ठीक है, उसको किस तरीके से अगर उसको डिसक्वालीफाई करना हो तो वो कौन करेगा, ठीक है, ये सब चीज़ें भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ठीक है, क्योंकि पहले भी हमने एक बार अटॉर्नी जनरल के बारे में थोड़ा डिस्कशन कर रखा है। ठीक है, हाँ जी, तो बताइए क्वेश्चन नंबर 35 नंबर अटेम्प्ट कीजिए बच्चे, 6th schedule पे क्वेश्चन है, बताइए, पढ़िए क्वेश्चन को, पढ़िए आप। हाँ जी, कहता है consider the following statement. Statement को आप वो कीजिए, पहले चीज कहता था sixth schedule has conferred the district councils the power to constitute village councils और courts for the trial of cases between person belonging to the scheduled tribe. Scheduled tribe से रिलेटेड क्वेश्चन है, कहता है सिक्स्थ शेड्यूल ने कन्फर किया है कि जो हमारा डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होते हैं उसके पास इतनी पावर है to constitute village councils और courts for the trial of cases between the person belonging to the schedule caste. Scheduled tribe से रिलेटेड जितने भी बंदे हैं, पर्सन्स हैं, ठीक है, उनके केसेस के ट्रायल जो है वो विलेज काउंसिल के अंदर यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूट हो सकते हैं, ऐसी पावर है सिक्स्थ शेड्यूल में, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के पास। दूसरे स्टेटमेंट में कहता था sixth schedule has recognised the power of the district council to impose certain specified taxes. जो हमारा सिक्स्थ शेड्यूल है बच्चे, वो रिकॉग्नाइज करता है the power of the district council to impose certain type of specified taxes, मतलब कि वो कुछ टाइप के टैक्सेस जो है वो लगा सकता है। कौन लगा सकता है? डिस्ट्रिक्ट काउंसिल लगा सकता है, ऐसा रिकॉग्नाइज किया है हमारे सिक्स्थ शेड्यूल ने। अब इसमें करेक्ट स्टेटमेंट पूछी है तो बताइए। हाँ जी, तो दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है बच्चे। जो हमारा सिक्स्थ शेड्यूल है ना, प्लीज रिमेंबर this thing, जो हमारा सिक्स्थ शेड्यूल, आपको भी पता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में टोटल कितने शेड्यूल हैं? 12 शेड्यूल हैं, ठीक है, याद है आपको शेड्यूल? ठीक है, याद कर कीजिए बच्चे, शेड्यूल जो है वो आपको याद होने चाहिए, फर्स्ट से लेकर 12 तक जितने भी हमारे शेड्यूल हैं ये आपको याद होने चाहिए। जैसे जो 11th और 12th schedule है that is related to our Panchayati Raj and municipality. 11th जो है that is related to Panchayati Raj system and 12 our municipalities for the urban and towns, ठीक है। 10th जो है that is related to anti defection law, ठीक है, ओके। तो वैसे ही हमारा 6th जो है that is related to our scheduled tribe, ठीक है। 5th और 6th दोनों जो है वो हमारे शेड्यूल्ड ट्राइब और शेड्यूल्ड कास्ट से रिलेटेड यहाँ पे लॉज को वो करते हैं, डिसाइड करते हैं, ठीक है जी।
नहीं, फिफ्थ जो है वो शेड्यूल एरियाज को डिसाइड करता है, ठीक है। मे बी थोड़ी सी मुझे यहाँ पे कंफ्यूजन हो रही है, कोई बात नहीं, मैं आपको फिर नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगी, ठीक है। थोड़ा सा मे बी हो सकता है मैं कहीं पे कंफ्यूजन ना हो रही हूँ, मैं आपको कुछ गलत ना बता दूँ, ठीक है। ओके, 36 नंबर क्वेश्चन पढ़िए। हाँ जी, consider the following statements. Statement यहाँ पे फॉलो करनी है आपको। अच्छा, कहता है क्या हो गया, पहले मैं कहता हूँ, कहता है matters concerning the trade union, trade union से रिलेटेड जितने भी मैटर कंसर्न होते हैं, industrial labour dispute fall within the purview of concurrent list. कहता है ये कंकरेंट लिस्ट के अंदर आते हैं। देखो तीन तरीके की लिस्ट है अपने पास, पहली है हमारी यूनियन लिस्ट, दूसरी है हमारी स्टेट लिस्ट, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन है, और दूसरी third one is our concurrent list, ठीक है। यूनियन लिस्ट में स्टूडेंट सेंटर से रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट्स हैं जिन पे सिर्फ और सिर्फ सेंटर के पास पावर है, जितने भी इसके अंदर जो भी सब्जेक्ट मेंशंस हैं, ठीक है, वो सब के सब, जैसे हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स, फाइनेंस से रिलेटेड जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स जो हैं, जितनी भी कंट्रीज बाहर की कंट्री, फॉरेन कंट्री के साथ जो रिलेशंस हैं हमारे, वो सब के सब ऐसे जितने भी हमारे बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं, सब्जेक्ट्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ यूनियन लिस्ट में है, जिनके इसका मतलब ये है कि उन पे कोई भी डिसीजन लेने का जो पावर है that is held by centre government, ठीक है। फिर है हमारी स्टेट लिस्ट, जिसमें सिर्फ और सिर्फ हमारी स्टेट गवर्नमेंट जो है वो डिसीजन लेगी, जैसे हमारा हेल्थ सेक्टर, ठीक है, वो क्या है हमारा स्टेट लिस्ट में आता है, मतलब कि स्टेट इसके ऊपर क्या करती है, डिसीजंस लेती है, ठीक है। कोई भी लॉ बनाना है वो हमारी स्टेट बनाती है, हालांकि सेंटर कर सकता है वो अलग बात है, ठीक है। अच्छा, कंकरेंट लिस्ट होती है जिसमें सेंटर प्लस हमारा स्टेट दोनों के पास पावर होती है, मतलब कि दोनों के पास क्या होता है यहाँ पे, दोनों के पास पावर है स्टूडेंट उस सब्जेक्ट से रिलेटेड, ठीक है। तो कंकरेंट लिस्ट यहाँ पे क्या है, जैसे हमारी एजुकेशन जो है वो हमारी कंकरेंट लिस्ट में लाई करती है, ठीक है। सो that's why student यहाँ पे ये कह रहा है कि जो मैटर है ट्रेड से रिलेटेड, इंडस्ट्री और लेबर डिस्प्यूट से रिलेटेड, वो हमारी कंकरेंट लिस्ट में आते हैं। ये हमारी पहली स्टेटमेंट है। दूसरी कहता है the subject of welfare, the subject of welfare, welfare नहीं होती जो आपका वेलफेयर होता है of the labour including conditions of work, provident fund, workmen's compensation and maternity benefits are included in state list. कहता है ये जो चीज़ें हैं ये हमारी स्टेट लिस्ट में लाई करती हैं। तो कंकरेंट लिस्ट और स्टेट लिस्ट पे क्वेश्चन पूछा गया है, आपको इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, तो बताइए स्टूडेंट।
तो पहली जो हमारे स्टेटमेंट है ना वो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, matters concerning trade union, industry and labour dispute से रिलेटेड जो हमारी है that is related in concurrent list. But in case of जैसे हमारा मैटरनिटी बिल है, बेनिफिट्स हैं, ठीक है, और जो हमारा प्रोविडेंट फंड है, ठीक है, ये जो है ना ये स्टूडेंट ये हमारी स्टेट लिस्ट में नहीं लाई करती, ठीक है, सारी की सारी स्टेट लिस्ट में नहीं आती, कुछ पावर जो है वो यूनियन के पास भी हैं। So that's why student correct statement यहाँ पे सिर्फ क्या है हमारी 1 है, सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग है। 36 का ए हमारा करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है जी, ओके ओके। हाँ जी, 37 नंबर क्वेश्चन पढ़ो, 37 नंबर क्वेश्चन पढ़ो, 37 नंबर क्वेश्चन पढ़ो बच्चे। हाँ जी, तो पढ़ो। अच्छा, अरे थोड़ा ऊपर करना। अच्छा, ये सारी सारी हमारी ना, ये सारी की सारी हमारी जो है वो हमारी लाई करती है स्टूडेंट कंकरेंट लिस्ट में, ठीक है, ओके, ठीक है। हाँ जी, 37 नंबर क्वेश्चन पढ़ो। क्वेश्चन पढ़ते हैं, कहता है कंसीडर the following statements. कहता है with respect to the ordinary bill, ordinary bill के बारे में बात की है, passed by the state legislature, जो स्टेट लेजिस्लेचर हमारा बिल पास करती है, the governor is vested with in a discretionary power either to withhold his or her assent or return the bill for the reconsideration by the state. कहता जो हमारा गवर्नर है वो क्या कर सकता है, बिल को या तो क्या कर सकता है, उसके पास इतनी डिस्क्रिशनरी पावर होती है कि वो या तो बिल को होल्ड कर सकता है या उस बिल को रिटर्न कर सकता है स्टेट को फॉर the reconsideration, कि आप इस पर दोबारा से सोच विचार कीजिए जो भी आप बिल मेरे पास लेकर आए हो। आपको भी पता है स्टेट असेंबली कोई भी बिल पास करती है स्टूडेंट, वो बिल तभी हमारा लॉ बनेगा या तभी उसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी जब हमारा गवर्नर जो है वो अपना एसेट उस पर देगा, ठीक है, ओके। नेक्स्ट बात करता है, कहता है if a bill passed by the state legislature is derogatory to the power of the high court, it is compulsory for the governor to return the bill. कहता है अगर हमारा जो स्टेट लेजिस्लेचर है अगर वो कोई ऐसा बिल पास कर दे जो हाई कोर्ट की पावर को डेरोगेटरी करे, मतलब कि हाई कोर्ट की पावर को अगर वो कम करे, रिड्यूस करे, तो हमारा गवर्नर जो है उसको कंपलसरी होता है कि वो बिल को वापस रिटर्न कर दे। तो इस पे उसने क्वेश्चन पुट किया है और करेक्ट स्टेटमेंट उसने यहाँ पे हमसे पूछी है। हाँ जी, तो बताइए करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, बताइए स्टूडेंट।
Statement बतानी है आपको करेक्ट। 37 नंबर क्वेश्चन है, पहली स्टेटमेंट आप दोबारा से पढ़ लीजिए। देखो पहली स्टेटमेंट अगर आप देखो ध्यान से तो पहली स्टेटमेंट तो सही ही है, इसमें तो कोई डाउट है ही नहीं कि ऑर्डिनरी बिल जब भी आता है गवर्नर के पास ये डिस्क्रिशनरी पावर होती है स्टूडेंट कि वो बिल के ऊपर या तो उसको होल्ड भी कर सकता है, उसको रिटर्न भी कर सकता है और इवन उसको रिकंसिडरेशन के लिए भी दोबारा से स्टेट लेजिस्लेचर के पास भेज सकता है। ये उसके पास पावर होती है, बट वो अपनी पावर को बहुत ही रेयर कंडीशंस में वो यूज़ करता है। ऐसा नहीं है कि वो हर बिल को रिटर्न करने बैठ जाएगा, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकता गवर्नर, ठीक है। अच्छा, दूसरा जो है स्टूडेंट कहता है, दूसरे स्टेटमेंट में कहता है the if bill passed by the state legislature is derogatory to the power of the high court, it is compulsory for the governor to return the bill. See here student, ऐसी कंडीशन में गवर्नर जो है उसको कंपल्सरी होता है कि वो बिल को वो गवर्नर मस्ट, ठीक है, मस्ट इंपॉर्टेंट होता है स्टूडेंट कि गवर्नर जो है वो बिल को अपने पास रखे और वो प्रेसिडेंट को भेजे उस बिल को, ठीक है, कि इस पे प्रेसिडेंट जो है वो अपनी एडवाइस दे कि हाँ जी ये बिल आप पास कर दीजिए, ठीक है, या गवर्नर को वो गवर्नर जो है वो यहाँ पे प्रेसिडेंट के पास उस बिल को वो ज़रूर भेजेगा, ठीक है। स्टेट लेजिस्लेचर के पास वो रिटर्न नहीं करेगा, बट इवन वो उसको अपने पास रखेगा और उसको वो प्रेसिडेंट के पास भेजेगा कि हाँ जी आप इस बिल को देखिए, ऐसे करके स्टेट गवर्नमेंट ने यहाँ पे बिल पास किया है असेंबली में related to high court power, क्योंकि जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की पावर है स्टूडेंट वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बिल्कुल डिफाइन है, ठीक है। तो उस पर अगर उसको अगर रिड्यूस करने में या कुछ भी ऐसा कुछ भी लॉ पास होता है उससे रिलेटेड, उनकी पावर से रिलेटेड, तो यहाँ पे जो गवर्नर है उसको कंपल्शन होती है कि वो ऐसा बिल जो है वो प्रेसिडेंट के पास भेजे, ठीक है। Governor must send such type of bill to the president. So that's why student यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन नंबर है 2, that is incorrect, that is incorrect. So that's why यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट बनेगी ओनली 1। ओके जी, ठीक है जी, हाँ जी। तो 38 नंबर क्वेश्चन पढ़ो बच्चे, 38 नंबर क्वेश्चन पढ़ो। हाँ जी, तो कहता है as per the scheduled tribe and the other traditional forest dwellers, the scheduled tribe and other traditional forest dwellers Recognition of Forest Right Act 2006, who has the authority to initiate the process for determining the nature and extent of individual or family right. यहाँ पे वापस से शेड्यूल्ड ट्राइब पे उसने क्वेश्चन पुट किया स्टूडेंट। इसका मतलब क्या है कि जो पॉलिटी है ना स्टूडेंट, उसमें से कुछ चैप्टर तो ऐसे हैं जो आप नेग्लिजिबल बिल्कुल उनको कर ही नहीं सकते, आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। जैसे कि आपका पहले जो 7 चैप्टर है ना स्टूडेंट, उसको तो आप बिल्कुल नहीं कर सकते, जैसे salient features of constitution, right, history of constitution, मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की जो हिस्ट्री है, फिर हमारा fundamental right, fundamental duty, fundamental हमारे सॉरी DPSP, ठीक है, centre state relations, Panchayati Raj, municipalities, ठीक है, और शेड्यूल्ड हमारे ट्राइबल, शेड्यूल्ड ट्राइब से रिलेटेड जो हमारा चैप्टर है वो वाला, ठीक है। ये जो है इनको आप बिल्कुल भी शेड्यूल एरियाज है ना, इनको आप बिल्कुल भी आप इग्नोर नहीं कर सकते इन चैप्टर्स को, कोई चांस नहीं है। पार्लियामेंट है ना, पार्लियामेंट का जो चैप्टर है, इनको आप बिल्कुल निग्लेक्ट नहीं कर सकते इन चैप्टर्स को, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा है, कहता है as per the scheduled tribe and other traditional forest dwellers, जो हमारा एक्ट है 2006 का फॉरेस्ट एक्ट है स्टूडेंट, ठीक है, फॉरेस्ट राइट्स जिसमें हमने डिफाइन किया है, who has the authority to initiate the process of our determining the nature and extent of individual और फैमिली राइट। जितने भी स्टूडेंट हमारी फैमिलीज या जितने भी लोग जो हैं, कोई इंडिविजुअल जो है अगर वो फॉरेस्ट के अंदर रिसाइड करता है, मतलब वो फॉरेस्ट के अंदर रहता है, ठीक है, उसका उसके जो एंसेस्टर्स हैं वो भी वहीं पे रहते हैं, उनसे रिलेटेड जो राइट है उसको कौन वो करेगा, यहाँ पे एक्सटेंड करेगा, मतलब उसको कौन डिटरमाइन करेगा उस प्रोसेस को, उस पावर को, तो that is ग्राम सभा। वहाँ की जो ग्राम सभा होती है स्टूडेंट, वो इंडिविजुअल राइट्स को, फॉरेस्ट में उनके क्या राइट्स हैं लैंड को लेकर, फॉरेस्ट को लेकर वो डिफाइन करती है वहाँ की ग्राम सभा। कि मान लीजिए कोई फॉरेस्ट एरिया है, मान लीजिए ये कोई फॉरेस्ट एरिया स्टूडेंट, इस फॉरेस्ट एरिया के अंदर कौन सा पर्सन जो है वो यहाँ से चीज़ों को कलेक्ट कर सकता है फॉरेस्ट से रिलेटेड, मान लो वेजिटेबल्स को, फ्रूट्स को, वहाँ पे जितने भी मान लो कोई वैक्सीन, कोई भी वैक्स है, ठीक है, उसको कलेक्ट करने का राइट जो है, या इस फॉरेस्ट को यूज़ करने का या इसके अंदर रहने का जो जितने भी राइट्स हैं वो वहाँ की ग्राम सभा डिसाइड करती है स्टूडेंट। और ये हमने क्लियरली डिफाइन किया हुआ है हमारे 2006 के एक्ट के अंदर, फॉरेस्ट राइट एक्ट जो हमारा 2006 में पास हुआ था, उसके अंदर ग्राम सभा के पास ऐसा राइट है, ठीक है, ओके, हाँ जी। तो 39 नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं बच्चे। हाँ पढ़िए, क्वेश्चन पढ़िए। कहता है which of the following is not Not पूछा है तो सर्कल कीजिए। A provision of the representation of the people act 1950, people act 1950 जो है उसमें कौन सा प्रोविजन नहीं है ये पूछा उसने। कौन सा प्रोविजन नहीं है बच्चे, उसने ये पूछा है ये तो पता ही है सबको, नहीं है ये पूछा है। तो पहला देखिए कहता है qualifications and disqualification for membership of parliament and state legislature. State legislature का या पार्लियामेंट की किसको मेंबरशिप मिलेगी, डिस्क्वालिफिकेशन कौन होगा या उसकी क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ये डिफाइन है हमारे representation of people act RPA act in 1950 के अंदर। सेकंड स्टेटमेंट में वो कहता है allocations of seats in the house of the people, the state legislative and the state legislative council. State legislative council, state legislature या हमारा जो पीपल हाउस है, हाउस ऑफ पीपल है, जो हमारी लोकसभा है, उसके अंदर सीट्स की एलोकेशन जो है वो हमारे आरपीए एक्ट 1950 के अंदर डिफाइन है, ये बात वो बोलता है। दूसरी में वो बात करता है डीलिमिटेशन की बात है। थर्ड स्टेटमेंट कहता है delimitation of parliamentary assembly constituencies. आपको भी पता है हर एक जो कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है उसको हम डिफाइन करते हैं, है ना, पता है ना। कोई भी स्टेट होता है उसमें हर जगह पे कॉन्स्टिट्यूएंसीज को क्या किया जाता है, डिफाइन किया जाता है, एरिया को डिफाइन किया जाता है, ठीक है। डी कहता है local authorities for the purpose of election to the state legislative council. जब भी स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के इलेक्शंस होते हैं तो लोकल अथॉरिटीज़ जो होंगी उनको कौन डिफाइन करेगा, ये चीज़ भी हमारे आरपीए एक्ट में डिफाइन है। तो आपको बताना है यहाँ पे नॉट कौन सा प्रोविज़न नहीं है, तो बताइए स्टूडेंट कौन सा प्रोविज़न नहीं है। तो इसमें जो हमारा पहला ऑप्शन है बच्चे RPA, qualifications and disqualification for the membership of parliament and state legislature, ये हमारा डिफाइन नहीं है स्टूडेंट किसके अंदर, आरपीए एक्ट 1950 के अंदर। बाकी हर चीज़ जो है वो हमारे रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के अंदर प्रोविजन में दी हुई है। तो कौन क्वालिफाई करेगा, कौन किसको डिसक्वालीफाई करना है, ठीक है, किस बिहाफ पे डिसक्वालीफाई करना है, ये हमारे आरपीए एक्ट में डिफाइन नहीं है बच्चे, ठीक है, ओके। बाकी हर चीज़ जो है वो हमारे आरपीए एक्ट 1950 के अंदर यहाँ पे डिफाइन की गई है, जैसे कि एलोकेशन ऑफ सीट, ठीक है, डीलिमिटेशन, लोकल अथॉरिटीज़ के बारे में, ये हर चीज़ जो है वो डिफाइन है हमारे आरपीए एक्ट 1950 के अंदर। क्लियर है स्टूडेंट ये बात आपको? ठीक है जी, ठीक है जी, ओके स्टूडेंट, ओके। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो करेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर स्टूडेंट, ठीक है, नेक्स्ट सेशन के अंदर हम बाकी कंप्लीट करेंगे, ठीक है जी, ओके ओके। इसी के साथ स्टूडेंट हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है for the Punjab civil services, जिसमें हम बिल्कुल बेसिक से आपकी प्रिपरेशन जो है उसको हम स्टार्ट करवाएंगे, बिल्कुल हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, ठीक है जी, ओके। और ये क्लासेस ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में अवेलेबल हैं, आप चाहे जिसमें आपका आपके कंफर्टेबल के हिसाब से, आपके टाइम मैनेजमेंट के हिसाब से, आपकी जो भी आपको सूट करता है उसके अकॉर्डिंग आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है जी। ऑनलाइन जो है उसमें हमारा पोर्टल होता है जिसमें आपको रिकॉर्डिंग, लाइव वीडियो दोनों मोड जो है वो आपको अवेलेबल रहते हैं। ठीक है जी, ओके ओके। और कोई भी क्वेरी है तब भी आप नीचे दिए गए सपोर्ट नंबर पर आप कॉल करके क्लियर कर सकते हैं। ठीक है जी। और भी अगर आपको कोई डाउट है रिलेटेड टू टाइम मैनेजमेंट, आपसे प्रिपरेशन में अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है, आप पहले से आप प्रिपरेशन करके बैठे हुए हैं, अभी आपको मैनेज करने में प्रॉब्लम आ रही है, या किस तरीके से जब तक नोटिफिकेशन नहीं आती है तब तक अपनी प्रिपरेशन को किस तरीके से कंटिन्यू रखना है, इसके बारे में भी आप इवन यहाँ से गाइडेंस ले सकते हैं। ठीक है जी, ओके ओके स्टूडेंट। तो इसी के साथ हम सेशन यहाँ पे ओवर करते हैं। Thank you, thank you so much, have a nice day.